हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार success knowledge youtube channel पर। दोस्तों, सबको पता है कौन नहीं पढ़ना चाहता रात भर, कौन नहीं अच्छे मार्क लाना चाहता। दोस्तों, ज़िंदगी की इस कंपटीशन के इस दौर पर दुनिया में हर हर कोई अच्छे मार्क लाना चाहता है और अच्छे से टॉपर बनना चाहता है। तो इसके लिए जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वह है आपकी नींद। अगर आपको ज़्यादा नींद आ जाती है, रात में आप सो जाते हैं, पढ़ नहीं पाते, तो समझ जाइए कि आप उस दौर को जीत नहीं सकते। तो इससे बचने के कुछ मैं आज आपको ऐसे उपाय बताऊंगा कि जिस जिन्हें आप फॉलो करते हैं तो नींद से आप बच पाएंगे, आपको नींद नहीं आएगी। जिन्हें मैं भी फॉलो करता हूं और पूरी पूरी रात पढ़ के निकल जाता हूं, ऐसे कुछ तरीके आपको देने वाला हूं जो कि पूरी पूरी रात आप भी जाग सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, एक भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाला हूं। तो सबसे पहली बात मैं दोस्तों बता देता हूं, मान लीजिए आप कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, रात में आप कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, तो सबसे पहली बात यह है दोस्तों कि अगर आपको रात में जगना है मान लीजिए, तो जैसे मान लीजिए आपको सुबह चार बजे उठना है, कितने बजे उठना है? चार बजे उठना है। तो आपको चार बजे उठने के लिए आप अपने बॉडी को, अपनी बॉडी को आप ऐसा कंसंट्रेट करिए कि मुझे चार बजे उठने के लिए चौबीस घंटे में, कितने घंटे में? चौबीस घंटे में पाँच घंटे, कितने घंटे? पाँच घंटे सोना है। अगर आप ट्वेल्थ एंड टेंथ के स्टूडेंट हैं तो अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपको कितने घंटे सोना है? ओनली चौबीस घंटे में पाँच घंटे सोना है। अब ये सोने का समय कौन सा होगा? तो वो सोने का समय ये होगा दोस्तों, जैसे मान लीजिए एक ऐसा समय आता है, मैं अभी आपको बताऊंगा सोने का समय कौन सा होगा। मान लीजिए कोई भी आप सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, एनी सब्जेक्ट में मान लीजिए मैथ हो गया और थ्योरी सब्जेक्ट हो गए, तो आपका क्या होता है, जैसे कि मैथ में मान लीजिए आंसर्स आ रहे हैं, आंसर आप कोई भी क्वेश्चन लगा रहे हैं तो आंसर आ रहे हैं, तो आप नॉन स्टॉप चले जाएंगे, आपको कोई भी नींद परेशान नहीं करेगी और वहां पर नींद भी आपको नहीं आएगी। परंतु अगर आप अगर आपका एक भी आंसर नहीं आता तो वहां पर आपको तुरंत आलस्य आ जाता है। अगर दूसरा आंसर नहीं आता तो, तो भैया नींद ही आ जाती है। तो इससे दोस्तों मैं बता दूं कि इससे बचने का मोस्ट उपाय क्या है। तो इससे बचने के लिए दोस्तों देखिए क्या करना होगा आपको। सबसे पहले आपको तेजी से पढ़ना होगा। ये, ये अगर ये थ्योरी वाला सब्जेक्ट है तो अगर आपका इंटरेस्ट नहीं है उस, उस सब्जेक्ट पर, तो क्या होगा कि जैसे पहला पेज है ये मान लीजिए, इसी पेज को आप पढ़ नहीं पाएंगे पूरा पेज और आपको नींद आ जाएगी। तो इसके लिए सबसे मोस्ट और बेहतर तरीका क्या है दोस्तों, मान लीजिए अगर आप थ्योरी वाला को, कोई चैप्टर पढ़ रहे हैं तो उसको आप ऐसे टाइम पर पढ़िए, ऐसे टाइम पर पढ़िए जिससे कि आपको ना आपका माइंड एकदम फ्री हो। आपका माइंड फ्री कब रहता है? सुबह रहता है। कितने टाइम जब उठते हैं आप सुबह पाँच बजे, चार बजे, जितने भी टाइम उठते हैं तब आपका माइंड फ्री रहता है। तो आप क्या करिए, उसको कम से कम एक घंटे दस मिनट ऐसा उसको तेजी तेजी पढ़िए, मुंह के अंदर चुपचाप नहीं पढ़ना आपको, नहीं तो नींद आ जाएगी। तेजी तेजी पढ़िए उसे आप। तेजी तेजी पढ़ने में क्या होता है दोस्तों, आपका माइंड जो होता है ना वो कंसंट्रेट हो जाता है और आपका मन भी लगेगा। आप चाहेंगे भी नहीं ना तो आपका इसमें मन लगता रहेगा। और तेजी तेजी पढ़ने से अगर आपको इंटरेस्ट आ गया ना भैया, तो फिर आपकी नींद आना तो बिल्कुल खत्म ही हो जाएगी। तो सबसे पहली बात तो ये है दोस्तों कि अगर आप मान लीजिए रात में पढ़ रहे हैं, रात में पढ़ रहे हैं कितने, नौ बजे तक, और नौ बजे के बाद आपको मान लीजिए, तो दोस्तों एक बात मेरी याद रखिए कि जब आप मान लीजिए नौ बजे आप सो रहे हैं, नौ बजे आपको नींद आ रही है, तो जिस समय आप नौ बजे आपको नींद आ रही है ना, उस समय कोई ना कोई पढ़ रहा होता है, और जब वो कभी ना कभी आपसे मिलेगा तो आपसे जीत जाएगा और आप हार जाएंगे। ये सबके साथ होता है दोस्तों। तो ये आपको नहीं करना है। मान लीजिए कि आपको कब मिलेगा, जैसे मान लीजिए आप नौ बजे सो रहे हैं, कितने बजे, नौ बजे दोस्तों अगर आप सो रहे हैं और नौ बजे कोई दूसरा पढ़ रहा है, तो समझ लीजिए कि अगर वो नौ बजे रात में आप सो रहे हैं और वो नौ बजे पढ़ रहा है, तो जब आप बोर्ड एग्जाम पे इकट्ठा होंगे, यहाँ पे एक, एक ही एग्जाम देने जाएंगे, तो जब वो इस एग्जाम पर आपको इकट्ठा होगा तो इस एग्जाम पर आपको जीत जाएगा, उसकी जीत हो जाएगी और आप हार जाएंगे। तो दोस्तों आपको हारना नहीं है, आपको जिद्दी बनना है। क्या बनना है दोस्तों? सेकंड पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट यही है दोस्तों कि आपको क्या करना है कि जब, जब कोई आप सो रहे होते हैं तो कोई ना कोई पढ़ रहा होता है, और जब भी आप वो कभी आपसे मिलता है तो हमेशा जीत जाता है। यही आप सबके साथ होता है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको जिद्दी बनना होगा। क्या बनना होगा दोस्तों? जिद्दी बनना होगा। जब आप अपनी बॉडी को जिद्दी बन जाओगे और अपनी बॉडी को मान लीजिए पांच घंटे आप नींद दीजिए। अब मान लीजिए ये नींद कब देना है आपको, जब आपकी बॉडी ऐसा फील करती हो कि मुझे अब इतनी टाइम बिल्कुल नींद आ रही है, मुझे मैं कुछ नहीं पढ़ सकता, आप चिल्ला चिल्ला कर भी पढ़ रहे हैं ना तो भी आपका मन नहीं लगता, उस टाइम अपनी बॉडी को आप पांच घंटे का रेस्ट दीजिए, इसके बाद पढ़ने बैठिए। मान लीजिए आप अपनी बॉडी में जिद कर लेते हैं कि मैं ग्यारह बजे तक पढ़ूंगा शाम में और ग्यारह बजे सो जाऊंगा, इसके बाद मैं चार बजे उठूंगा, तो पांच घंटे बीच में हो जाएंगे, तो मैं चार बजे उठ जाऊंगा और चार बजे से पढ़ूंगा। तो दोस्तों मैं आपको एक बेस्ट आइडिया बता दूं कि अगर आप एक घंटे पढ़ते हैं ना, कितने घंटे, एक घंटे अगर पढ़ते हैं ना, तो एक घंटे के बाद एक घंटे नहीं, आप उस एक घंटे को पचास मिनट पढ़िए और वो जो दस मिनट आपके बचेंगे ना, उस दस मिनट को आप रेस्ट करिए, इधर उधर घूमिए, लेकिन हाँ आप म्यूजिक ना सुनिए, इधर उधर की बातें ना सुनिए, ताकि आपका मन बहल सके। आप ऐसी चीज़ों को सुनिए, ऐसी चीज़ों पे मन लगाइए और अपने दिमाग को कंसंट्रेट करिए। हालांकि जो पढ़ रहे हैं आप उसे छोड़ दीजिए, उस पर आप कोई मत ध्यान ना दीजिए, उस पर कोई भी मन मत लगाइए। तो आपको करना क्या है, उस पर कोई मन नहीं लगाना है और आपको ध्यान रहे कि विदाउट मन लगाए हुए दस मिनट के लिए रेस्ट लेना है और पढ़ना कितनी देर है, पचास मिनट। और पचास मिनट पढ़ने के बाद जैसे ही आप दस मिनट रेस्ट लेते हैं ना, इसके बाद अपनी बॉडी को फिर से पढ़ने के लिए दूसरे घंटे के लिए एडिट करते हैं, पढ़ने के लिए बैठते हैं, तो आपका दिमाग रिफ्रेश हो जाता है और एक मन दू-, दूसरी फिर पुनः एनर्जी वही आ जाती है। और ध्यान रहे आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है। सेकंड स्टेप क्या है आपको दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा आपको पानी पीना है। क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको पानी पीना है, ठीक है। मान लीजिए आप पचास मिनट पढ़े तो आपको कम से कम आधा गिलास पानी पीना है, ताकि जब आप पानी पी लेते हैं ना तो आपके शरीर में एक नेक्स्ट एनर्जी से उत्पन्न हो जाती है और आप उस एनर्जी को, उस एनर्जी से आप पढ़ना अच्छा, अच्छा पढ़ेंगे, नेक्स्ट टाइम आपको अच्छी एनर्जी मिलेगी। तो सबसे पहले बात यह है कि अपनी बॉडी को पाँच घंटे रेस्ट चौबीस घंटे में जरूर दें, वरना आप पढ़ने की नींद से बच ही नहीं सकते। और हाँ, डेली पाँच घंटे ही नींद है, ये नहीं कि आप आज सो रहे हैं पाँच घंटे, कल, कल सो रहे हैं आठ घंटे, नेक्स्ट टाइम सो रहे हैं बारह घंटे, इस तरह में आप कभी नहीं जग सकते। दोस्तों अब एक अपना अपना टाइम फिक्स करिए कि मुझे इतने टाइम तक ये सब्जेक्ट पढ़ना है, इतने टाइम तक ये सब्जेक्ट पढ़ना है। इसके लिए मैं पर्टिकुलर वीडियो बना चुका हूँ, जो कि वीडियो आपको अंत में मिल जाएगी। नेक्स्ट अपना जो तरीका है दोस्तों वह है कि एकांत, आप मतलब कि एक कमरे में बैठकर एकांत चुपचाप बैठकर मत पढ़ें, वरना वहां पर आपको नींद आ सकती है। दोस्तों याद रहे, अगर आप एकांत बैठकर चुपचाप पढ़ते हैं वहां पर आपको किसी का डर नहीं रह जाता, तो वहां पर आपकी नींद आने के चांसेस ज़्यादा पाए जाते हैं। इसलिए <clears throat> इसलिए दोस्तों आप एकांत बैठकर ना पढ़ें, ऐसी जगह में पढ़ें जहाँ पर कोई ना कोई आए और आपको किसी का डर बैठा रहे, या फिर किसी से बात करते रहें थोड़े देर, पाँच पाँच एक एक घंटे में या पचास पचास मिनट में या बीस बीस मिनट में थोड़ा न थोड़ा कुछ ना कुछ बातें करते रहें और किसी का डर आपके एकांत बैठ के आपको नहीं पढ़ना। इससे मुझे लगता है कि पढ़ाई हो सकती है और मैं मेरे साथ भी खुद यही, खुद यही होता है। मान लीजिए आप अपने फ्रेंड को कहते हैं मुझे फ़ोन, फ़ोन करके जगा देना, मैं उठ नहीं पाता हूँ, मेरे साथ मुझे कुछ मुझे पढ़ना है परंतु वो भी नहीं जाग पा, जगा पाता। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको सेकेंड फर्स्ट स्टेप में क्या करना है, एकांत चुपचाप नहीं पढ़ना है और जो मैंने ऊपर बताया उन सभी चीज़ों को फॉलो करना है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, तो नेक्स्ट स्टेप क्या है दोस्तों, बोल बोल कर पढ़ो, यानी कि शांत होकर मत पढ़िए कि आप जैसे कि चुपचाप अपने मन में पढ़ रहे हैं, किसी को आवाज़ आपकी सुनाई नहीं दे रही, ऐसी हालातों में क्या होता है आपको नींद आ जाती है। तो अपने आवाज़ मतलब तेजी तेजी से पढ़े आप, तो आपको ज़्यादा फायदा होने वाला है। इसके बाद नेक्स्ट टाइम में नींद से बचने के लिए आप कम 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 भोजन करें। मतलब अगर आप दिन में खाते हैं पाँच पाँच मान लीजिए आप ब्रेड खाते हैं, पांच रोटी खाते हैं, तो आपको करना क्या है, पांच रोटियों को आपको तीन या चार बार में खाना है, एक एक डेढ़ डेढ़ करके। तो आप दो दो घंटे में भले खा लीजिए, परंतु आपको एक साथ इन पांच रोटियों को नहीं खाना, नहीं जाहिर सी बात है कि आपको नींद आ जाएगी। और ये मैं भी करता हूँ, ये अपना, अब मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट्स लिख दिए हैं कि जैसे कि जैसे मान लीजिए एक घंटे में दस मिनट का ब्रेक जरूर लें, ये हमारा पांचवा पॉइंट है। चौथा पॉइंट है जिद्दी बन जाओ, मतलब कि एक जिद अपने अंदर ला दो कि मुझे हाँ पचासी परसेंट लाना है, जब दुनिया ला सकती है तो मैं क्यों नहीं ला सकता। मेरे जैसा अगर कोई लड़का ला रहा है, उसी स्कूल कॉलेज से ला रहा है जिस स्कूल कॉलेज में मैं पढ़ रहा हूँ, उसी टीचर से पढ़ के ला रहा है जिस टीचर से मैं पढ़ रहा हूँ, तो मैं भी ला सकता हूँ। उसी के पास वो, उसके पास भी वही किताबें हैं जो मेरे पास हैं, उसके पास भी वही सब कुछ है जो मेरे पास है, तो मैं भी ला सकता हूँ। इसकी आप एक जिद बना लीजिए कि मुझे इस तरह पाना है। अगर आप एयरफोर्स एनडीए की तैयारी कर रहे हैं तो मान लीजिए किसी भी सब, अगर आप रेलवे एसएससी किसी भी तैयारी कर रहे हैं तो उस पर आप ये सोचिए कि मुझे सिलेक्शन लेना है, क्योंकि आगे कोई ले रहा है तो मुझे भी सिलेक्शन लेना है, क्योंकि मेरी तरह इसी टीचर से, इसी इंस्टीट्यूट से पढ़कर इसी तरह किसी ने सिलेक्शन लिया है, किसी ने नब्बे पचासी लाया है, तो मुझे भी लाना है। ये अपने अंदर एक जिद बैठा लीजिए। दोस्तों अभी बचे हुए पंद्रह बीस दिनों में आप पचासी प्लस पाओगे। बस सभी टिप्सों को फॉलो ज़रूर करें। कभी कभी आपका मन अगर करता है कि हम ना पढ़ें, पढ़ना बंद कर दें, तो उस सिचुएशन पर आप, उसी सिचुएशन पर आप अपने शरीर को पाँच घंटे का आराम दें चौबीस घंटे में। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि दोस्तों टाइम टेबल बनाकर जरूर पढ़ें। क्या वो दोस्तों आपको टाइम टेबल ज़रूर बनाना है। टाइम टेबल से बिना पढ़े आप कुछ नहीं कर पाएंगे। तो एक टाइम टेबल के लिए वीडियो मैं इस वीडियो के अंत में दे दूंगा, तो उस वीडियो को ज़रूर देखें। तो मेरे कुछ यही दोस्तों पॉइंट्स थे। आपको मेन बात है दोस्तों, आपको जिद्दी बनना है और आपको आपके अपनी बॉडी को आपको ऐसा कंसंट्रेट बनाना है, ऐसा अपनी बॉडी को बनाना है कि हाँ मुझे उठना है तो उठना है, मुझे करना है तो करना है, क्योंकि।